नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज की जो वीडियो है ये एक इंडक्शन के उपर है जो पूरी तरह से डेड हो चुका है इसमें क्या फाल्ट है इसकी सप्लाई कैसे रपेयर की जाती है तो दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए है तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सेक्राइब करना ना भूले तो दोस्तों यह है एक इंडो कंपनी का इंडेक्शन जिसमें सिर्फ दो ही स्वीचें आगे ओन ओफ और फंक्शन यह इसकी डिस्पले है यह वाट में कितने है यह इनपुट 240 वोल्ट और फ्रेक्वेंसी इसकी 50Hz और जो इसकी पावर है 2000 वाट में अब इसको चेक करते हैं सप्लाई में लगाकर है अब यहां देखते हैं सबसे पहले कितनी सप्लाई है कि 250 के लगवग और जो इसका स्विच है अब इसको लगा दिया सप्लाई में और इसके साथ यह सप्लाई यह पूरी तरह से डड़ है अब इसको खोलते हैं सबसे पहले तो दोस्तों हमारा उदेश्या आपको नए से नए फाल्ट के बारे में पूरी जान करी देना किसमें क्या फाल्ट है और… मैं लिप्वा के पूर जारा जा इब साथ शटीर वूरी सेुट मूरी तरह करी पादो यह पूर्छी तर जिया करी कूर्ट है पूरा पाल्ट है čि असकूर। सबसे पहले इस जैक को निकालते हैं और एक बार इसमें हवा मारते हैं यह दोस्तों इसका फैन है इस कोईल और सरकर को ठंडा रखने के लिए अब इसकी कोईल को निकालते हैं सबसे पहले अब यह जैक निकालते हैं और इसके बोड़ को बार निकालते हैं अब जो इसकी वायर है यह इसको लगाते हैं सपलाई में और देखते हैं इसमें जो पावर सप्लाई है वह आ भी रही है या इसका फ्योज उड़ा हुआ है इसके अंदर सप्लाई तो आ रही है इसमें कोई और फाल्ट है इसमें सबसे पहले देखते हैं इसके डाइड लगा हुआ है इस डाइड से डी सी सप्लाई बन भी रही है या नहीं सप्लाई तो इसकी तीन सु साथ वोल्ट के लगब बन रही है अब देखते हैं इसमें यह इसका आइसी लगा हुआ है मेन आइसी जो सप्लाई को होता है यह इसका फंक्सन आइसी अब इसके अंदर देखते हैं सप्लाई चेक करके डी सी सप्लाई सबसे पहले इसमें देखते हैं कि जो पांच वोल्ट होती है इसके पैनल को वो इसमें आ भी रही है या नहीं है कि अरे दोस्तों इसमें किसी प्रकार की कोई सप्लाई नहीं आ रही है अब जो इसमें लगा हुआ है फिल्टर यह फिल्टर है चार पॉइंट साथ यूएफ चासुप चास वोल्ट है इसको करते हैं चेक कि इसके पास साड़े तीन सो वोल्ट के लगव है भी या नहीं इसके पास भी सब्लाई बिल्कुल भी नहीं है और यहां वोल्टेस 115 और यहां लगा है एक डायड इस डायड के पास कितनी सप्लाई इस पे 230 वोल्ट और यहां सी 115 और यहां सी 230 आप देखते हैं इस रेजिस्टेंस को यह में रेजिस्टेंस लगी हुई है इसमें यह कितने की है यह बाई ओम की है अब इसको चेक करते हैं कि यह रेजिस्टेंस खराब है 20 ओम की रेजिस्टेंस है ही रेड रेड ब्लेक हमारे पास बाई ओम की तो रेजिस्टेंस टाइम जो अवेलिबल नहीं है यह है टैन और टैन इसको सीरिज में जोड़ देते हैं ऐसे यह हो गया 20 वाट में 20 ओम में हो गया है अब इसको करते हैं एक बार सोल्ड आए इस रेजिस्टेंस को लगा देटने है इसकी उपर यह लगा दी रेजिस्टेंस ट्वंटी ओम की और सबसे पहले अब लगाते रहते हैं इसकी सप्लाई लग अगर देखते हैं इसकी बीप आ गई है यह ठीक हो चुका है इंडक्शन अब इसका लगाते हैं जैक सप्लाई का जो आगे पैनल पर सप्लाई आती है अब चेक करते हैं इसको ऐसे बुबारा लगाते हैं इसकी सप्लाई की बाइर यह देखिए यह ओन हो चुका है अब इसकी फीटिंग करते हैं उसके बाद करते हैं इसको चेक को लगाते हैं इसमें और यह जो फैन का जैक है फैन का जैक है और अब इसमें रगाते हैं एक पैनल का जैक है कि अधिक है अधिक है पिए यह आधि अब लगाते हैं इसका स्वीच पावर में और इसके उपर रखते हैं पानी लेट में और करते हैं ओन और यह हो गया 2000 वाट में इससे इसके वाट इस कम या ज्यादा ही रेगुलेटर है इसका कर दिया हमने इसको 2000 वाट और देखिए पानी उगलने लग गया इसमें यह इंडेक्शन पूरी तरह से ठीक हो गया तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करना ना बोलें धन्यवाद् आपके दिन सुभू हो